हेलो गाइस, कुछ इम्पोर्टेंट नीट के एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से दिया हुआ है यहाँ पे, इसको ज़रूर देखिएगा। नीट यूजी सन 2023 के बारे में यहाँ पे कुछ दिया हुआ है, ठीक है, यानी संडे को जो एग्ज़ाम होने वाला है, तो इसमें क्या दिया हुआ है, देश भर के मेडिकल, डेंटल और आयुष कॉलेजों में M B B S, B D S, B M S, B H M S समेत विभिन्न कोर्सेज समेत विभिन्न कोर्सेज में दाखिले के लिए नीट यूजी 2023 का आयोजन कल सात मई, कल सात मई है संडे, ठीक है, सात मई 2023 को देश भर के चार सौ निन्यानवे शहरों में, चार सौ निन्यानवे शहरों में किया जाएगा। यह परीक्षा भारत के बाहर भी चौदह शहरों में कराई जा रही है। परीक्षा का आयोजन दोपहर दो बजे से, ये ज़रूर याद रखिए, दो बजे का टाइम, दो बजे से शाम पाँच बीस बजे तक होगी, यानी दो बजे से टाइम है इसका पाँच बज के बीस मिनट तक का, ठीक है, यानी तीन घंटा बीस मिनट मिल रहा है इसमें, तीन घंटा बीस मिनट का टाइम मिलेगा, ठीक है। उम्मीदवार नीट एडमिट कार्ड पर दी आ, दी दिए गए दिशा निर्देश दिशा निर्देशों को ध्यान में पढ़ लें। जो आपने एडमिट कार्ड लिया होगा ना, जो डाउनलोड किया होगा, उस पर जो आपके पास होगा उसको अच्छे से ध्यान दीजिएगा, पढ़ लीजिएगा, ठीक है। परीक्षार्थियों को आधा घंटा पहले तक यानी डेढ़ बजे तक, याद रखिएगा डेढ़ बजे तक की एंट्री दी जाएगी। ऐसा नहीं कि डेढ़ बजे के बाद आप पहुंचो, दो बजे का एग्ज़ाम हो तो पंद्रह मिनट पहले पहुंचो तो दिक्कत हो सकता है आपके लिए, क्योंकि डेढ़ बजे तक ही एंट्री होगी। जो लिखे जैसे लिखा हुआ है इसके अकॉर्डिंग ध्यान रखिएगा, ठीक है। डेढ़ बजे तक ही एंट्री दी जाएगी जैसा कि माना जाता है। तो डेढ़ बजे के बाद जो अभ्यर्थी, यानी एक थर्टी तक मान के चलिए, एक थर्टी से पहले तक आप पहुंच जाइएगा सेंटर पे, ठीक है, वरना उसके बाद एंट्री हो सकता है ना मिले, बिल्कुल मुश्किल हो जाएगा। तो वन थर्टी बजे के बाद यानी डेढ़ बजे जो अभ्यर्थी आएंगे उन्हें प्रवेश नहीं दिया जाएगा, ठीक है भाई, इम्पोर्टेंट पॉइंट है ये, याद रखिएगा। वन थर्टी से वन फोर्टी फाइव तक परीक्षा, वन थर्टी से वन फोर्टी फाइव तक परीक्षा कक्ष में एडमिट कार्ड चेक करने और गाइडलाइंस बताने का काम चलेगा, ठीक है।
आगे टेस्ट बुकलेट जो आपको मिलेगा, बुकलेट पेपर वगैरह, ठीक है। टेस्ट बुकलेट एक पैंतालीस बजे बटी बांटी जानी शुरू होगी, ओके। जो आपको मिलेगा बुकलेट वगैरह टेस्ट के लिए जो, ठीक है। अब एक पचास बजे से छात्र टेस्ट बुकलेट पर अपनी डिटेल्स भर सकेंगे। ऐसा नहीं कि आपको मिला तुरंत आप भर दो, थोड़ा टाइम रुक जाइएगा, ठीक है। और आप अच्छे से उसको देख लीजिएगा कि कहीं कुछ मिस्टेक ना हो, कहीं फटा ना हो, कोई और दिक्कतें ना हो उसके अंदर। ओ एम आर शीट भी अच्छे से आप खोलने के बाद चेक कर लीजिएगा, ठीक। दो बजे से परीक्षा, दो बजे से परीक्षा शुरू होगी, ठीक। पाँच बीस बजे संपन्न होगी, यानी उस तरह संपन्न हो चुकी होगी, पूरी हो चुकी होगी, ठीक है। पाँच बीस का जो टाइम दिया है। एन टी ए ने अभ्यर्थियों को अपना परीक्षा केंद्र एक दिन पहले देख लेने की सलाह दी है ताकि एग्ज़ाम वाले दिन सेंटर पर पहुंचने में कोई दिक्कत ना हो, ठीक है गाइस। तो इस, इस पॉइंट को ज़रूर आप ध्यान रखिएगा, ठीक है, ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो। और अपने दोस्तों में भी शेयर करिए जितना भी ज़्यादा से ज़्यादा हो सके, ठीक है। चलिए अब इम्पॉर्टेंट पॉइंट ये है कि dresscode, वो लोग को पता नहीं रहता है dresscode क्या होता है, ठीक है। तो dresscode पे भी ज़रूर ध्यान दीजिएगा, ऐसा ना हो कि आप जो उसमें dresscode दिया हो और उसके अलावा आप दूसरा कुछ पहन के चले जाए, ठीक है। तो देखिए लिखा है नीट 2023 जूतों की अनुमति नहीं, ठीक है। आधा घंटा पहले पहुँचे, जाने नीट dresscode समेत परीक्षा के 10 अहम नियम। नीट dresscode क्या होता है भाई? स्लीपर पहनकर आए, चप्पल पहन के जाइए जाइएगा भाई, ठीक है। भाइयों बहनों सब लोग, बॉयज़ एंड गर्ल्स, आप लोग ज़रूर इस चीज़ पर ध्यान दीजिएगा जो लोग एग्ज़ाम देने वाले हैं कि स्लीपर, सिंपल वाला स्लीपर पहन के जाइए, ठीक है। महिलाएं कम हील वाली सैंडल पहनकर आ सकती हैं, ठीक है। जूते पहनकर आने की इजाज़त नहीं है, ठीक है। जूते मत पहन के जाइएगा। पूरी बाजू वाले कपड़े पहनकर आने की अनुमति नहीं है, ठीक। अगर कोई उम्मीदवार कल्चरल ड्रेस में आता है तो इन छात्रों को उचित तलाशी के लिए साढ़े बारह बजे केंद्र पर पहुंचना चाहिए, ओके, ज्वेलरी पहनकर आना भी मना है, ऐसा नहीं कि लोग ज्वेलरी बड़े बड़े पहन करके जा रहे हों, ठीक है। सन ग्लासेस, घड़ी, टोपी पहनकर एग्ज़ाम देने की अनुमति नहीं है, ठीक है, ये भी ध्यान रखिएगा भाई। हेयर बैंड, ताबीज़, जो ताबीज़ होता है ना उसको भी पहन के अनुमति नहीं है, वो मत पहनिएगा। हेयर बैंड, ताबीज़, बेल्ट, ठीक है, स्कार्फ, अंगूठी, कड़ा, कान के बूंदे, नाक की लौंग, गले का हार, बिल्ला, कलाई घड़ी, ब्रेसलेट, कैमरे, मेटेलिक आइटम अपने साथ ना लाएं। ध्यान रखिएगा इन सब चीज़ों पर। ओके, चलिए अब तीसरी चीज़ याद रखिएगा डॉक्यूमेंट्स के बारे में। ओके, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इस चीज़ पे ज़रूर ध्यान दीजिएगा और अपने दोस्तों को भी शेयर करिए ताकि उनसे भी कोई मिस्टेक ना होने पाए, ठीक है। और सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा हमारे चैनल को अगर आप नए देख रहे हो तो, ठीक है। नीट परीक्षा में ये डॉक्यूमेंट व फ़ोटो ले जाना ना भूलें, ठीक है भाई, बिल्कुल ध्यान दीजिएगा। उम्मीदवार अपने नीट एडमिट कार्ड के अलावा ओरिजिनल आधार कार्ड, बिल्कुल आईडी ले लीजिएगा भाई, कोई भी जो भी आपके पास हो। अगर आपके पास आधार कार्ड हो तो उसको ले लीजिएगा, पैन कार्ड, वोटर आईडी या अन्य कोई फ़ोटो आईडी प्रूफ भी लाएं, ठीक है, ये ज़रूर ध्यान दीजिएगा। एडमिट कार्ड पर पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो लगाकर आएँ, जो पासपोर्ट बड़ा सा होगा साइज़ का, वो फ़ोटो ज़रूर लगा के जाइएगा, ठीक है। अटेंडेंस, ये देखिएगा ज़रूर, अटेंडेंस शीट पर चिपकाने के लिए एक पासपोर्ट साइज़ का फ़ोटो ज़रूर लाएं। अच्छा, फ़ोटो वो ले जाइएगा जो आपने जो फॉर्म भरवाते समय लगाया था, ठीक है, जो आपने अगर लगाया था, जो भी लगवाया था ऑनलाइन करवाते समय, फॉर्म फिलअप कराते समय, उसी फ़ोटो को ले लेकर जाइए तो बेटर रहेगा। फ़ोटो का बैकग्राउंड सफ़ेद हो, बिल्कुल ध्यान रखिएगा इस पर। एडमिट कार्ड के साथ डाउनलोड किए गए फॉर्म परफॉर्मा में पोस्ट कार्ड साइज़, साइज़ भी ध्यान रखिएगा भाई, ठीक है, ये दिया हुआ है साइज़, ठीक है, का फ़ोटो ये ऐसा याद रखिएगा फोर इंटू सिक्स ठीक है, फोर बाई सिक्स भी इसको लिख सकते हैं, इस तरह से ध्यान कर सकते हैं, का फ़ोटो लगाएँ। इसे एग्ज़ाम एग्ज़ाम हॉल में इन्विजिलेटर को देना होगा। ठीक है, उस समय आप दीजिएगा इसको एग्ज़ामिनेशन हॉल में। जो उम्मीदवार एडमिट कार्ड के साथ डाउनलोड किए गए प्रोफार्मा पर पोस्ट कार्ड आकार चार गुणे छः फोर इंटू सिक्स का फ़ोटो चिपकाया हुआ और एक अन्य पासपोर्ट आकार का फ़ोटो साथ नहीं लाएँगे, उन्हें प्रवेश में अनुमति नहीं दी जाएगी। तो भाई अगर ऐसा, भाई अगर ऐसा कोई दिक्कत अगर आ जाए तो फिर मतलब क्या है? तो इससे अच्छा आप सारे लोग जो भी वीडियो देख रहे हों उसे इन, इन चीज़ों को ध्यान में रखते हुए एडमिट कार्ड को और सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए आप एग्जामिनेशन सेंटर पर टाइम से पहुँचें। ओके, वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, ठीक है, और सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। Thank you.